हेलो दोस्तों, welcome to PMF IAS environment video lecture series. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये एनवायरनमेंट वीडियो लेक्चर सीरीज जो है वो PMF IAS environment booklet 2024-2025 के बेसिस पर बनाई गई है, डिजाइन करी गई है and the entire series is presented by me. मेरा नाम दोस्तों ऋषभ है and this is our fourth video in the entire series, जिसमें हम लोग chapter 2 of the PMF IAS environment booklet को कवर करने वाले हैं, जो कि है Ecology Principles and Organization. एक बार टेबल ऑफ कंटेंट्स में जब आप चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें दो पार्ट्स हैं, 2.1 एंड 2.2। पिछली वीडियो में हम लोग 2.1 को एंटायरली कवर कर चुके हैं कि इंडिविजुअल से लेके बायोस्फीयर तक के जो भी कंसेप्ट्स है उसको बहुत डिटेल में देख चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग प्रिंसिपल्स ऑफ Ecology पे बात करने वाले हैं, अडेप्टेशन से लेके एक्सटिंक्शन तक के जितने भी प्रिंसिपल्स हैं उसको एक बारी में हम लोग कवर करने वाले हैं एंड डिटेल रूप से कवर करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले principle of Ecology, that is adaptation. What is the meaning of adaptation? देखिए, अडेप्टेशन कुछ नहीं बल्कि एक अपीयरेंस, बिहेवियर, स्ट्रक्चर या मोड हो सकता है। इसमें चेंजेस आ सकते हैं फॉर अ टाइम पीरियड। वो किस लिए आते हैं? ताकि ऑर्गेनिज्म जो है, कोई भी जो जानवर है, वो बेहतर तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से अपने एनवायरनमेंट में सरवाइव कर सके। यानी कि मैं आपको क्या कहना चाहता हूं कि अडेप्टेशन का प्रोसेस इसलिए होता है पॉसिबल ताकि एक इंसान या एक जानवर या एक प्रजाति बहुत अच्छी तरीके से अपने उस एनवायरनमेंट के अंदर रह पाए। जैसे एग्जाम्पल के रूप में मैं अगर आपसे बोलूं, आजकल आप लोग देखेंगे कि जैसे पहले हम लोग जो ये मच्छर मारने वाली कॉइल आती थी, आपने देखी होगी, पहले आती थी ऐसी कॉइल। तो जब ये लेटेस्ट लेटेस्ट कॉइल आई थी और आप मच्छर, यू नो, मस्कीटोज को भगाना चाहते थे तो मच्छर एकदम से मर जाते थे, उनकी डेथ हो जाती थी। क्यों? क्योंकि एकदम से उनकी बॉडी पे कोई नई चीज आई। फिर क्या हुआ, over the time period they adapted to this particular जहर, जो भी वो उस धुएं के साथ वो अडेप्ट कर गए। और फिर फाइनली क्या हुआ, वो मस्कीटोज के सामने आज आप ये कॉइल जला भी दो तो उनको कुछ होता नहीं है, वो थोड़े से बेहोश होते हैं, घूम घाम के और निकल जाते हैं। कहने का मतलब क्या है कि हर एक स्पीशी अपने आप को जिंदा रखने के लिए अपने बिहेवियर में, या तो अपने बिहेवियर में किस तरीके से वो बिहेव करता है उसमें, या किस तरीके से वो दिखता है अपीयरेंस में, या उसके स्ट्रक्चर में, फिजियोलॉजिकली स्ट्रक्चर्स में चेंजेस आ जाते हैं, या वो जिस तरीके से काम करता है उसमें चेंजेस आ जाते हैं, ताकि वो बेहतर तरीके से और सबसे अच्छी तरीके से सर्वाइव कर सके उस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट के अंदर। और याद रखिएगा, ये अडेप्टेशन जो है वो जेनेटिक बेसिस पे होता है, यानी कि जीन्स में चेंजेस आ जाते हैं, जेनेटिकली वो चीजें चेंज हो जाती हैं। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ टेम्पररी चेंज है, फर्क है टेम्पररी और जेनेटिक चेंज में, क्योंकि जो चीज जेनेटिक चेंज होती है वो परमानेंट चेंज होती है। अब आप बोलो क्या एक बार किसी जानवर के अंदर अडेप्टेशन आ गया तो उसके अंदर दूसरी तरीके का अडेप्टेशन नहीं आ सकता? जी आ सकता है, बट वो भी बहुत ग्रेजुअल होगा। और वो कब हो सकता है अडेप्टेशन का चेंज? जब एक टाइम पीरियड निकल जाए, यानी कि बहुत हजारों सालों में ये अडेप्टेशन डेवलप होती हैं, एक आधे दिन का प्रोसीजर नहीं है। It is very gradual slow process, जिसके बाद धीरे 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 ये जानवर जो हैं अपने स्ट्रक्चर्स को, अपने बिहेवियर्स को चेंज कर लेते हैं।
जैसे कि फॉर एग्जाम्पल सबसे पहला हम लोग देखते हैं टाइप्स ऑफ अडेप्टेशन में बिहेवियरल अडेप्टेशन, कि बिहेवियर्स में कैसे चेंज आ जाता है। तो जानवर क्या करते हैं, टेम्पररी अपनी मूवमेंट्स को डेवलप कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप देखेंगे कि साइबेरिया से कई सारे पक्षी जिनको हम लोग क्या बुलाते हैं, उनका नाम है साइबेरियन क्रेन। ये साइबेरियन क्रेन जो है, साइबेरिया जो है बहुत ही ठंडा इलाका है, वहां से चलते हैं, उड़ते हैं और कहां पे आकर के एंड में रुकते हैं, वो अफ्रीका में रुकते हैं। अब सवाल ये है कि वो वहां से जाते ही क्यों हैं? वो वहां से इसलिए जाते हैं क्योंकि जब एक्सट्रीम ठंड हो जाती है, वहां पे पूरा जम जाता है, तो उनको खाने पीने को चीजें नहीं मिलती हैं, so they have to migrate to a better location. But होता क्या है कि जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में बहुत ज्यादा ठंड होती है, एकदम जम जाता है, आप देखोगे साइबेरिया वाला इलाका, तो they move to those location जहां पर ठंड तो है बट उतनी ठंड नहीं है कि उनको खाना ना मिले। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल वो कहाँ पे जाते हैं, राजस्थान में भी रुकते हैं। They are also guest in India, यानी कि वो भारत में आते हैं, राजस्थान में थोड़ा सा रुकते हैं और उसके बाद फिर अफ्रीका का सफर तय करते हैं। जैसे ही अफ्रीका में गर्मी बढ़ने लग जाती है फिर वो वापस से साइबेरिया की तरफ चले जाते हैं। यानी कि अगर आप ये बात समझ पा रहे हो कि ये जो मूवमेंट हो रही है, कॉन्टिन्यूस मूवमेंट किस बेसिस पर हो रही है, ये कॉन्टिन्यूस मूवमेंट इस बेसिस पर हो रही है कि एक अडेप्टेशन है, बिहेवियरल अडेप्टेशन आ चुका है। ऐसे ही अभी हम आगे देखेंगे कोर्टशिप बिहेवियर होता है। कोर्टशिप बिहेवियर जो है आप देखेंगे पिकॉक करती है अपने मेट्स को बुलाने के लिए, इंटरमेट करने के लिए। सो ये सारे बिहेवियर बिहेवियरल पैटर्न्स हैं। ऐसे ही एक फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन होता है। फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन मतलब कि बॉडी की केमिस्ट्री में या मेटाबॉलिज्म में या उसके इंटरनल प्रोसेस में चेंज आ जाए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इसके लिए कैंगरू रैट है, एक नॉर्दर्न अमेरिका डेजर्ट्स में पाया जाता है। ये रहा कैंगरू रैट। इस रैट के पास क्योंकि ये डेजर्ट में पाया जाता है तो इसको सिंपल सी बात है वाटर या फिर मैं बोलूं मॉइस्चर, इसकी अवेलेबिलिटी नहीं होती है। यानी कि वाटर और मॉइस्चर जो है बहुत कम है डेजर्ट्स के अंदर। और ये जो कैंगरू रैट है इसने अपने आप के अंदर एक इस तरीके का अडेप्टेशन प्रोसेस को डेवलप कर लिया है, क्योंकि इसको अगर इसी क्लाइमेटिक कंडीशंस में सर्वाइव करना है तो कम पानी के साथ जीने की आदत डालनी ही पड़ेगी। तो इसके बॉडी के अंदर एक फिजियोलॉजिकल चेंज आ गया और उसके अंदर क्या होता है कि इसकी बॉडी में इंटरनल फैट ऑक्सीडेशन होता है, यानी कि इसकी बॉडी में एक ऐसा प्रोसीजर डेवलप होता है जिसमें पानी एक बाय प्रोडक्ट निकलता है। आप समझ पा रहे हैं कि शरीर में ही पानी बन रहा है, बाय प्रोडक्ट अगर बाहर से नहीं भी आ पा रहा तो शरीर अपनी वाटर रिक्वायरमेंट्स को इंटरनल फैट ऑक्सीडेशन के मेथड के थ्रू पूरा कर लेता है। दूसरा, ये अपने यूरिन को भी रोक लेता है, यानी कि टॉयलेट को भी रोक लेता है ताकि वाटर का जो लॉस है उसको बचाया जा सके। अगर आप बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट यूरिनेशन करते हैं या यूरिन करते हैं तो आप देखेंगे फिर कि पानी का लॉस बहुत ज्यादा हो जाएगा, पानी मिलेगा नहीं डेजर्ट में। तो ये फिजियोलॉजिकल चेंज इसके शरीर में आ चुका है।
ऐसे ही एक देखेंगे आप तीसरे तरीके का अडेप्टेशन होता है जिसको मॉर्फोलॉजिकल या स्ट्रक्चरल चेंजेस भी कहते हैं। अभी स्ट्रक्चरल चेंजेस क्या हैं? Physical outward features of an organism और अ स्पीशी। जैसे फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे जानवर आप देखोगे कि वो उड़ने लग गए, कुछ जानवर जो हैं वो बहुत तेजी से स्विम करते हैं, कुछ जानवर जो हैं वो you know लंबी लंबी छलांगे लगाते हैं, कुछ अपने प्रेस को पकड़ने के लिए बहुत ज्यादा अडेप्टेशन के प्रोसीजर को इतना डेवलप कर चुके हैं कि उनके पंजे बहुत ज्यादा डेवलप्ड हो गए हैं। ये सब स्ट्रक्चरल है, यानी बाहरी शरीर का। एक है बिहेवियर का, एक है उसके इंटरनल मेटाबॉलिज्म और स्ट्रक्चर्स का, फिजियोलॉजिकल का, एक है मॉर्फोलॉजिकल का, यानी कि उसके शरीर कैसा दिखता है उसमें चेंजेस आ गए हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पर देखेंगे जो ये कैट्स हैं, ये बहुत सारे जानवर होते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, नॉक्टर्नल एनिमल्स। ये नॉक्टर्नल एनिमल्स का मतलब होता है जो रात को, यानी कि रात में या फिर आफ्टर सनलाइट बहुत ज्यादा एक्टिव होते हैं, इनको हम बोलते हैं क्या, मॉर्फोलॉजिकल नॉक्टर्नल एनिमल्स। इनकी बॉडी में अडेप्टेशन इस तरीके का आया है। अच्छा जी, ये जो नॉक्टर्नल एनिमल्स हैं इनकी आंखें ग्लो करती हैं because of a membrane present there. वो मेम्ब्रेन क्या करती है, उनकी आंखों में जो फोटो रिसेप्टर्स है उस तक ज्यादा लाइट पहुंचाती है, जिससे कि ये रात को भी शिकार कर सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं ये रात में ही जागृत होते हैं, ये रात में ही एक्टिव होते हैं, नॉक्टर्नल हैं, डायर्नल तो है नहीं, क्योंकि हम सब क्या हैं, डायर्नल एनिमल्स हैं। डायर्नल एनिमल्स जो होते हैं वो क्या है, दिन में एक्टिव होते हैं, ये नॉक्टर्नल है, इनको रात में एक्टिव होना है, और रात में रोशनी कम होने की वजह से फोटो रिसेप्टर्स बहुत अच्छे से इमेज रेटिना पे नहीं बना पाते, बट इनकी स्ट्रक्चर्स इस तरीके से बने हैं कि ये बना सकते हैं। दूसरा आप देखेंगे वेबेड फीट, ये अगर आप नोटिस करें इसके जो स्ट्रक्चर है, डक्स हैं या जो भी पानी में तैरने वाले जानवर हैं, इनके आप देखोगे वेबेड फीट है, फीट इस तरीके से डेवलप हुए हैं। ये अगर आप फीट देखो कि ये एक तरीके से किसका काम करता है, एक तरीके से पानी को पीछे धकेलने का काम करता है और स्विमिंग आसान बना देता है। सिमिलरली आप जिराफ को देखेंगे तो आप देख पाएंगे कि इसकी जो गर्दन है, नेक जो है वो इतनी लंबी इसलिए है ताकि वो ऊपर के पेड़ों की जो पत्तियां हैं उसको खा सकें और अपने खाने को you know पूरा कर सके, अपनी रिक्वायरमेंट्स को। अगर इसकी गर्दन बहुत छोटी होती तो ये डेवलप ही नहीं हो पाते, मर जाते। सो कहने का मतलब है अडेप्टेशन किसी भी प्रकार से हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए कि कुछ जानवर होते हैं उन्हें हम कहते हैं रूमिनेंट्स। रूमिनेंट का मतलब क्या होता है, जो रूमिनेशन के प्रोसीजर को अपनाते हैं। अभी रूमिनेशन क्या होता है, जनरली आप देखेंगे जो कैटल्स हैं वो रूमिनेंट्स में आती हैं। अब मैं इन कैटल्स का आपको एक प्रोसीजर बता रहा हूं। सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि ये जो कैटल है, जैसे नॉर्मल गाय है, बफेलो है, इनके शरीर में चार कंपार्टमेंट्स हैं पेट में। पेट को ही अगर आप देखोगे तो अलग-अलग कंपार्टमेंट्स देखने को मिलेंगे। जैसे एक है रूमेन, एक आपको मिलेगा रेटिकुलम, एक आपको यहाँ पे मिलेगा ओमसम, एक आपको मिलेगा एब ओमसम। ये क्या है, चार खाने हैं इसके ही पेट में।
अब होता क्या है, सबसे पहले ये जब भी गाय मान लीजिए घास खा रही है, सबसे पहले जो ये घास है कहाँ पर जाकर के स्टोर हो जाती है, रूमेन में जाके स्टोर हो जाती है। और फिर यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक डाउन होता है इस घास का। फिर ये जो घास है वो कहाँ जाती है, रेटिकुलम में जाती है। रेटिकुलम यानी कि सेकंड चैम्बर में। जैसे ही वो रेटिकुलम में जाती है, रेटिकुलम के तुरंत बाद आप नोटिस करेंगे, एकदम तुरंत बाद रेटिकुलम से वो उसके मुंह में वापस आ जाती है। इसी को बोलते हैं कि गाय, बफेलोज, कैटल क्या करती हैं, जुगाली करती हैं, यानी कि पहले तो स्वैलो कर लेती हैं खाने को, फिर रेटिकुलम से इनके मुंह में दोबारा खाना आता है, ये उसको दोबारा चबाती हैं, डाइजेस्ट करती हैं, ब्रेक डाउन करती हैं, और फिर इसके बाद वो ओमसम में जाता है, फिर वो एब ओमसम में जाता है। अब जैसे कि एब ओमसम को हम लोग क्या बोलते हैं, true you know true digestive stomach, क्योंकि यहीं पे असली डाइजेशन होता है पॉसिबल। तो आप देख पाएंगे ये रूमिनेंट्स के पास इस तरीके का प्रोसीजर, इस तरीके से डेवलपमेंट इसी वजह से हुआ है ताकि ये सेलुलोज वाली जो डाइजेस्टिव प्रोडक्ट्स हैं उनको अच्छे से पचा सकें। स्वालो करने के बाद वापस आने का जो प्रोसीजर है वो भी एक तरीके का अडेप्टेशन ही है। आप देख सकते हैं इस घर को, ये घर जो है आजकल वैसे तो ये लोगों के द्वारा बनाए गए हैं, मैन मेड बनाए गए हैं, बट ये मैन मेड स्ट्रक्चर जो है इसकी हम लोगों को you know idea कहाँ से निकला, इसका आइडिया निकला इस पेड़ से। अब ये पेड़ आप देखेंगे, ये जो पेड़ होते हैं थॉर्न वाले फॉरेस्ट या आप बोल सकते हैं निडल शेप्ड होते हैं। अब ये निडल शेप्ड क्यों होती हैं इनकी पत्तियां, पत्तियां निडल शेप्ड इसलिए होती हैं क्योंकि आइस जो है वो ठंडे इलाकों में एक्यूमुलेट हो जाती है ऊपर, तो वो ताकि एक्यूमुलेट ना हो सके ऊपर के इलाके में, पतली पतली लंबी लंबी आप देखेंगे निडल शेप्ड लीव्स होती हैं, जिससे कि स्नो का जो बर्डन है वो वहां पर एक्यूमुलेट नहीं होता है और नीचे की तरफ खिसक जाता है। नीचे खिसकने की वजह से ये जो स्नो इस पत्ती के ऊपर नहीं होती, जिसकी वजह से इसकी निडल नहीं टूटती, ठंड में ना ब्रेकडाउन हो पाता है, प्लस फोटोसिंथेसिस भी इजीली पॉसिबल हो पाता है। अगर उस पर स्नो की लेयर रहेगी तो सनलाइट में जैसी आएगी सनलाइट ऊपर की तरफ एल्बिडो इफेक्ट हो जाएगा, यानी कि वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी। सो ये बहुत ही अच्छी अडेप्टेशंस यहाँ पे आपको देखने को मिलती हैं। ऐसे ही एक अडेप्टेशन आपको देखने को मिलती है पोलर बियर के साथ। पोलर बियर के भी आप अगर पैर देखेंगे वेबेड फीट हैं, क्यों? ताकि वो स्विमिंग कर सके, ये स्नो पर चल सके ढंग से, उसके लिए इनके पंजे इस तरीके से बनाए गए हैं। फिर इनकी वो you know ठंडे इलाके में रखते हैं तो इनके पास एक थिक लेयर ऑफ फैट, एक पूरी की पूरी फैट की एक फर लेयर मौजूद होती है, जिससे कि इनको गर्माहट मिलती रहे। ट्रांसपेरेंट फर फॉर कैमोफ्लाज। अगर आप यहाँ पे एक चीज और नोटिस करेंगे, अभी हम आगे वैसे कैमोफ्लाज को पढ़ने वाले हैं, बट एक चीज याद रखिएगा, ये इस तरीके से व्हाइट कलर का ही इनका शरीर है ताकि ये जो बर्फ वाले इलाके में छिप जाएं, यानी कि इनको कोई पहचान ही नहीं पाता है। कैमोफ्लाज टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं। यही कैमोफ्लाज टेक्निक का इस्तेमाल कौन करते हैं? हमारे सोल्जर्स।
आप देखेंगे जो हमारे सोल्जर्स सियाचिन ग्लेशियर पर रखवाली करते हैं हमारी चौबीस सौ सातों यू नो दिन, आप देखेंगे 365 दिन वो व्यक्ति उस ठंडे इलाके में minus fifty, minus sixty degree Celsius में जो रहते हैं, वो उनके कपड़े आप अगर नोटिस करेंगे तो आप देखेंगे वो व्हाइट कलर के क्लोथ्स पहन के रहते हैं। क्यों? ताकि स्नो के साथ वो घुल मिल जाए। इसी घुल मिल जाने को कैमोफ्लाज कहते हैं, ताकि कोई भी दुश्मन उनको पकड़ ही ना पाए या उनको दूर से आइडेंटिफाई ना कर पाए, वो स्नो के साथ स्नो जैसा ही घुल मिल जाते हैं। इसे कैमोफ्लाज टेक्निक कहते हैं। सेम अडेप्टेशंस इन एलिफेंट अगर आप नोटिस करें, इनके आप अगर कान देखेंगे, कान एलिफेंट कितने बड़े-बड़े क्यों होते हैं? देखो एलिफेंट कभी भी आपको ठंडे इलाके में नहीं मिलेगा। एलिफेंट आपको कहाँ मिलेगा? गर्मी वाले इलाके में मिलेगा, यानी कि ट्रॉपिकल एरियाज में मिलेगा जहां पे हीट होती है। और एक्सेस हीट होने की वजह से इसकी बॉडी में से हीट निकलनी जरूरी है, नहीं तो ये मर जाएगा। तो इसके पास इतने बड़े-बड़े कान इसलिए होते हैं कि इसका कानों का सरफेस एरिया ज्यादा होता है, और जैसे ही ये सरफेस एरिया ज्यादा होता है तो हीट लॉस भी ज्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से ये अपने, अपने आप को ठंडा रखता है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में अगर मैं आपसे बोलूं, आपको स्वेटिंग क्यों होती है, आपको पसीना क्यों आता है? जब भी गर्मी लगती है हम कहते हैं पसीना आ गया। नहीं, एक्चुअल में पसीना नहीं आया, हमारी बॉडी ने उस प्रोसीजर के तहत हमारी बॉडी में से एक्सेस हीट को निकाला है मॉइस्चर के फॉर्म में, तो उसी को हम स्वेटिंग कहते हैं। ऐसे ही ये भी क्या करता है, अपने कान ऐसे करके हिलाता है और इससे क्या हो जाता है, इसको ठंडक मिलती है। ये बड़े-बड़े कान इसको हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट में बचाने में मदद करते हैं। फिर इसके पास जो टस्क दे रखा है आप देखेंगे, ये प्रोटेक्शन है, गैदरिंग, खाना खाने के लिए, खाने को पकड़ने के लिए, ये इसके लिए बहुत आवश्यक है। ट्रंक इसकी जो इतनी बड़ी है, ये जो ट्रंक है it is for smelling, drinking and gathering food. फिर लार्ज राउंड लेग्स, अगर आप इसके लेग्स देखोगे इतने बड़े-बड़े लेग्स इसलिए हैं क्योंकि हाथी का जो वजन है वो 500 500 हजार हजार किलो होता है, उसको मेंटेन करने के लिए, डिस्पर्स करने के लिए वेट को इतने बड़े-बड़े इसके पैर मौजूद हैं। ऐसे ही प्लांट्स का डेजर्ट में जो प्लांट्स पाए जाते हैं उनमें एक अलग तरीके का अडेप्टेशन पाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जो डेजर्ट में प्लांट्स पाए जाते हैं इनके पास वेल डेवलप्ड रूट सिस्टम होता है। रूट्स इतनी वेल डेवलप्ड क्यों होती है, हमने पहले भी देखा है, जहां पर भी एरिडिटी होती है, सूखापन होता है, जहां पर भी आप देखेंगे कि मॉइस्चर की कमी होती है, वहां पर जो रूट्स होती हैं वो बहुत ज्यादा डेवलप्ड हो जाती हैं। क्यों? ताकि उनको मॉइस्चर लेने के लिए बहुत नीचे की तरफ जाना पड़ता है। या तो वो वर्टिकली नीचे की तरफ जाती हैं या फिर वो लेटरली आगे और इस तरफ मूव करती हैं, तो डिपेंड करता है पानी किधर है। ऐसे ही spine and waxy leaves to check transpiration, आप देखेंगे जूसी लीव्स होती हैं इनकी, सेकुलेंट लीव्स कह सकते हैं हम इसे, और ये इसलिए होती हैं ताकि जो ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस है उसको कम किया जा सके, क्योंकि ट्रांसपिरेशन क्या है, नॉर्मल हीट होने की वजह से जो पानी का लॉस होता रहता है। अब अगर ये ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस बहुत ज्यादा तेज हो जाएगा, कहां पर, यू नो फोटोसिंथेसिस के बाद, तो आप नोटिस करेंगे कि जो पत्तियां हैं वो सूख जाएंगी, मर जाएंगी डेजर्ट्स की। इसलिए इस प्रोसेस को चेक करने के लिए स्पाइन होते हैं वहां पे, यानी कि पत्तियां डेवलप ही नहीं होती, पत्तियां स्पाइन की शेप में होती हैं जैसे कैक्टस में होती हैं, या फिर वैक्सी लीव्स डेवलप हो जाती हैं जो जूसी स्ट्रक्चर्स की होती हैं। अच्छा, आप यहाँ पे नोटिस करेंगे, अभी जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे स्पाइन्स होती हैं, यानी कि जैसे कैक्टस में कांटे लगे होते हैं वो है। अब अगर कांटे हैं और लीव्स हैं ही नहीं तो फोटोसिंथेसिस कैसे होगा भाई? देखो, फोटोसिंथेसिस ऐसे हो पाएगा क्योंकि ग्रीन स्टेम्स यहाँ पे मौजूद है। यानी कि अगर ये आप प्लांट देखोगे, इस प्लांट की पत्तियां तो है ही नहीं, यहाँ पे तो सिर्फ और सिर्फ कांटे हैं, तो इसकी जो स्टेम है इसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है और यहां से फोटोसिंथेसिस पॉसिबल हो पाता है। इसलिए आप नोटिस करेंगे कि इनके पास स्टेम्स में फोटोसिंथेसिस का अडेप्टेशन होता है। फिर यहाँ पे एक चीज और होती है, संकन स्टोमेटा। स्टोमेटा जो है एक्चुअल में संकन होता है, यानी कि it is not directly visible to the leaf and found beneath the epidermis and beneath the leaves of the plant. जैसे कि फॉर एग्जांपल ये देख सकते हैं आप, दिस इज एपिडर्मिस और ये रहा संकन स्टोमेटा। स्टोमेटा जो है, ओपनिंग्स जो हैं वो स्टोमेटा की ओपनिंग्स यहां पर मौजूद हैं। और ये स्टोमेटा की ओपनिंग्स यहां पर मौजूद होने का फायदा क्या है? वाटर लॉस को बचाना। अगर स्टोमेटा की ओपनिंग्स बिल्कुल ऊपर की साइड होती, यानी कि यहां होता स्टोमेटा, तो पानी का लॉस बहुत ज्यादा अधिक होता, जबकि वो नीचे की तरफ होता है, एक लेयर, मोटी लेयर के नीचे मिलता है, इस वजह से जो पानी का लॉस है वो थोड़ा सा बच जाता है। आप जैसे कि लीव्स देख सकते हो किस तरीके की थिकी वैक्सी लीव्स होती हैं कहां पर, डेजर्ट इकोसिस्टम के अंदर, ताकि पानी का लॉस बचाया जा सके, यानी कि पानी जो है वो ज्यादा लॉस ना हो। ऐसे ही आप देखिए डेजर्ट में एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट एनिमल है जिसको हम कैटल बोलते हैं, उसके अंदर भी कुछ अडेप्टेशन है। फॉर एग्जांपल आप देखेंगे इसके पास लॉन्ग आई लैशेज मिलेंगे आपको। अब आप बोलिए कि भाई देखिए ऐसे तो आजकल आई लैशेस बड़ा यू नो बड़े करने का जमाना है, बट आई लैशेस इसके पास नेचुरली ब्यूटी है। और वो नेचुरल ब्यूटी इसकी आई लैशेस की क्यों है? क्योंकि ये कहाँ रहता है? सैंड वाले इकोसिस्टम में, जहां पर सैंड और डस्ट स्टॉर्म्स बहुत ज्यादा आते हैं, मिट्टी बहुत ज्यादा उड़ती है, तो ये चल ही नहीं सकता अगर इसकी आई लैशेस बड़ी ना हो। तो आंखें आई लैशेस बड़ी होने का फायदा है, धूल मिट्टी में इसको बचाव मिलती है। इसका जो माउथ है वो बहुत ज्यादा ब्रॉड होता है ताकि ये कैक्टस वैक्टस जैसी चीजों को खा सके। प्लस सिर्फ इतना ही नहीं, इसके माउथ में आप देखेंगे वैक्सी सब्सटेंसेस लगे होते हैं जो कि इसके कांटे जो हैं कैक्टस के वो चुभते नहीं है। थिक आईब्रोज हैं ताकि सैंड से बचाया जा सके। सिमिलरली इसके फुट जो हैं वो वाइड होते हैं ताकि सैंड के अंदर घुस भी जाएं और बाहर भी आ जाएं। सिमिलरली टांगे बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, ऊपर की साइड इसका शरीर है, क्योंकि सॉइल जो होती है, ये वाली सैंड जो होती है बहुत ज्यादा हीट अप हो जाती है गर्मी में, तो उसका शरीर ऊपर की तरफ है ताकि उसकी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रह सके। हम्प होता है इसके पास, तो हम्प में जनरली लोगों को लगता है यहाँ पे पानी भरते हैं, कार्टून नेटवर्क्स में भी ऐसा दिखा देते थे कि यहाँ पे ऐसे खोला उसने हम्प और पानी पी लिया। नहीं जी, यहाँ पे क्या होता है, फैट होता है एक्सेस स्टोर, हो सकता है उसको खाना ना मिले तो यहाँ से वो अपने एक्सेस फैट को यूज कर सकता है। ये भी एक तरीके का अडेप्टेशन है। एंड आप नोटिस करेंगे सिमिलरली वैक्सी लेयर जो मैंने आपको बताया, long and vertical roots, roots किस तरीके से डेवलप हो सकती है, या तो यहाँ पे जा सकती हैं या फिर नीचे की तरफ जा सकती हैं। चलिए अब बात करते हैं camouflage. Camouflage is another type of adaptation that you can see in the organisms. ये क्या है, एक तरीके का स्ट्रक्चरल अडेप्टेशन है जहां पर लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने या तो कलर को चेंज कर लेता है या अपने स्ट्रक्चर को चेंज कर लेता है, बट वो करता है इसलिए ताकि वो अपने एनवायरनमेंट के साथ एकदम से ब्लेंड हो जाए। जैसे मैं एग्जांपल से समझाता हूँ, आप अगर यह वाली जो इमेज है इसको नोटिस करेंगे, यहाँ पर सभी तरीके के जो जेब्रा हैं वो एक साथ मूव कर रहे हैं हर्ड में, यानी कि they all are in herds, group में मूव कर रहे हैं। अच्छा, ये आपने नोटिस किया होगा कभी भी जेब्रा जो है अकेला जाता हुआ नहीं दिखेगा, अकेला घूमता हुआ नहीं दिखेगा, हमेशा ग्रुप में मिलेंगे। क्यों? इसके पीछे का रीजन क्या है? ये एक टेक्निक है, इनकी कैमोफ्लाज टेक्निक है। कैमोफ्लाज टेक्निक क्या होती है एक्चुअल में? मान लीजिए यहाँ पे कोई लायन बैठा है जो उस, जिसको इस पर्टिकुलर you know एक जेब्रा का शिकार करना है। होता ये है, मैं आपको वैसे you know I am actually telling you the truth, lion और ये जितने भी प्रेडेटर्स होते हैं ये सबको झुंड में नहीं मार सकते। इनको पता है कि झुंड में वो अगर घुस गए तो वो खुद मर जाएंगे। तो वो क्या करते हैं, सबसे पहले या तो बच्चों को निशाना बनाते हैं, बूढ़ों को निशाना बनाते हैं जो बुजुर्ग हो चुके हैं जानवर, या फिर वो ऐसे जो बीमार हैं उनको निशाना बनाते हैं, या फिर अगर उसने एक बार लायन ने देख लिया, टाइगर ने देख लिया कि मान लीजिए ये वाला जो जानवर है या ये वाला जो इंडिविजुअल है मुझे इसको खाना है, तो वो उसी की तरफ नजर रखेगा। बाकी फिर चाहे जेबरा उसके बिल्कुल बगल से क्यों ना निकल जाए, यानी कि अगर लायन यहाँ बैठा है और कोई दूसरा जेबरा उसके यहाँ से क्यों ना निकल जाए, वो उसको नहीं मारेगा, वो उसी को मारेगा जिस पे उसकी नजर है। तो होता ये है कि जेब्रास अपने आप को कैमोफ्लाज कर लेते हैं और किस तरीके से वो ग्रुप में घूमते हैं, और ग्रुप में घूमने का इससे फायदा ये होता है कि एक तरीके से डिल्यूजन टाइप फीलिंग आ जाती है लायन को, उसको समझ ही नहीं आता कौन सा वाला था मेरा, और फिर सारे बच के निकल जाते हैं। सिमिलरली अगर आप यहाँ नोटिस करो, आपको ये ट्री टंक दिख रहा होगा, बट अगर आप इसको ध्यान से देखोगे, ये देखो ये वाली फोटो अगर आप ध्यान से देखो, ये आउल है एक्चुअल में, यहाँ पे आउल बैठा है, है ना, बिल्कुल ब्लेंड कर चुका है ट्री के साथ। सिमिलरली यही चीज आपको बहुत सारे जानवरों में देखने को मिलती है। इससे होता यह है कि उनके जो सर्वाइवल के चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं, जो प्रेडेटर्स उन पे स्नीक करते रहते हैं कि उनको मार दें, वो थोड़ा सा कम हो जाता है। अपने आप को बचाने की टेक्निक है। चलिए दोस्तों, तो एक चीज हम सबको ये बहुत कॉमनली लगती है कि जो गिरगिट है, ये गिरगिट जो है अपने रंग बदल लेती है। हम लोग कहते हैं कि ये गिरगिट जो है वो भी कैमोफ्लाज करती है। जी नहीं, it is not a camouflage. ये बात ध्यान रखिएगा, गिरगिट जो है कभी भी कैमोफ्लाज नहीं करती है। एक्चुअल में जो ये कलर्स को चेंज करती रहती है, it is because of the iridophores, यानी कि कुछ इस तरीके के उसके शरीर के अंदर डीएनए में इस तरीके के क्रिस्टल्स मौजूद हैं जो कि चमकते हैं अलग-अलग रंगों पे बैठने के बाद। सो एक्चुअल में वो रंग इसलिए नहीं बदलती है कि वो मरना नहीं चाहती या बचना चाहती है, ऐसा नहीं है। वो एक्चुअल में रंग इसलिए बदलती है क्योंकि उसकी बॉडी का टेम्परेचर चेंज हो जाता है। To maintain the body temperatures, उसकी वजह से उसके शरीर के अंदर कुछ ऐसे नैनो क्रिस्टल्स निकलते हैं जिसको हम बोलते हैं इरिडोफोर्स, और उसकी वजह से उसके शरीर में रंग बदलता है। और आप एक चीज याद रखिएगा, ये जो रंग बदलने का बिहेवियर है इसी को हम कोर्टशिप बिहेवियर के नाम से भी देखेंगे कि एक्चुअल में रंग बदलती गिरगिट इसलिए है ताकि वो अपने मेट्स को अट्रैक्ट कर सके, यानी कि फीमेल या मेल पार्टनर्स को, जो भी दूसरा जेंडर है उसको अट्रैक्ट करने के लिए भी कोर्टशिप बिहेवियर का इस्तेमाल करती है, और इसलिए वो रंग भी बदलती है। तो रंग बदलती इसलिए नहीं है कि वो कैमोफ्लाज कर रही है, it is not a camouflage. अगर कल को क्वेश्चन पूछ ले, क्योंकि जनरली सबको लगता है गिरगिट भी एक कैमोफ्लाज टेक्निक का इस्तेमाल करती है, जी नहीं, वो तो उसकी बॉडी के अंदर नेचुरली ऐसे सब्सटेंसेस क्रिएट हो जाते हैं, वो जिस सब्सटेंस पे बैठती है अपने बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए उसकी बॉडी में उसी तरीके का रंग निकलने लग जाता है। चलिए, कोर्टशिप बिहेवियर को हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, बात कर चुके हैं, अब एक बार देखते हैं होता क्या है कोर्टशिप बिहेवियर। आपने कभी भी देखा है, कहते हैं कि जंगल में मोर नाचा, किसने देखा? भाई देखिए ये मोर नाच रहा है। अब ये मोर जब नाचता है, ये मोरनी जब नाचती है एक्चुअल में, तो ये पूरे पंख खोल के नाचती है। जब ये पूरे पंख खोलती है तो जनरली ऐसा बोलते हैं कि ये सावन में नाचती है, है ना, बारिश में नाचती है। एक्चुअल में ये इसलिए नहीं है, इसे कहते हैं कोर्टशिप बिहेवियर। ये अपने पार्टनर्स को अट्रैक्ट करने के लिए ऐसा करते हैं। दूसरा, जस्ट बिफोर मीटिंग, यानी कि जैसे ही उनको मेट करना होता है, हैचिंग करनी होती है, रिप्रोडक्शन करना होता है, उससे जस्ट पहले ये काम किए जाते हैं। वॉइस कॉल्स भी लगाई जाती हैं। ऐसे ही आप देखेंगे ये कोर्टशिप बिहेवियर है। अपने आप को जरूरत से ज्यादा बड़ा दिखाना, अपने आप को अट्रैक्टिव दिखाना, ये एक तरीके के कोर्टशिप बिहेवियर भी एक अडेप्टेशन है। ऐसे ही मरीन अडेप्टेशंस में आप देख सकते हैं कि मछलियां जो हैं वो अलग तरीके से स्ट्रीमलाइंड हो चुकी हैं, यानी कि इनकी शेप अगर आप देखोगे स्ट्रीमलाइंड है, स्विम ब्लैडर है, गिल्स हैं इनके पास। पानी में ऑक्सीजन की कमी होती है, क्यों? क्योंकि पानी में ऑक्सीजन जो है डिसॉल्व फॉर्म में होती है। अब ये जो डिसॉल्व फॉर्म के ऑक्सीजन को लेने का प्रक्रिया, गिल्स यानी कि इसके पास गिल मौजूद है, इसकी जो शेप है वो तैरने में सबसे बेहतरीन मानी गई है। सो ये मरीन अडेप्टेशंस भी यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। एक्वेटिक फ्लावरिंग प्लांट्स यानी कि एब्सेंस ऑफ वुड फॉर्मेशन, यहाँ पे वुड नहीं डेवलप हो पाती है। हाईली रिड्यूस्ड रूट सिस्टम होता है, ऊपर ऊपर तैरने का जो सिस्टम होता है, क्योंकि पानी के अंदर रूट्स बहुत नीचे तक नहीं जा सकती, सनलाइट ऊपर तक मेंटेन रहती है। मेरे कहने का मतलब ये है, पानी के स्ट्रक्चर्स अगर आप देखोगे तो जनरली ऐसा माना जाता है कि सनलाइट जो होती है वो 200 मीटर तक ही पेनिट्रेट कर पाती है और मैक्सिमम 700 मीटर तक, वो हम बाद में पढ़ेंगे, बट बिल्कुल नीचे तक सनलाइट नहीं जा पाती। तो सनलाइट अगर नीचे नहीं जा पाती तो प्लांट्स नीचे डेवलप ही नहीं हो सकते, इसलिए रिड्यूस रूट सिस्टम के साथ ऐसे प्लांट्स हो जाते हैं जो कि ऊपर ही ऊपर तैरते रहते हैं। इस तरीके का स्ट्रक्चर्स भी डेवलपमेंट हुआ है एडेप्टेशन के प्रोसेस से। एक और एग्जाम्पल देखिए, अब देखिए चिड़िया ये सारी हैं, ये सभी बर्ड्स हैं, बट इन सब बर्ड्स के पास अलग-अलग बीक है, यानी कि मैं कह रहा हूं इनकी जो चोंच है वो बिल्कुल अलग-अलग है। फॉर एग्जाम्पल इसकी चोंच जो है वो बहुत पतली है, वो पतली चोंच लॉन्ग थिन बीक इसलिए बनाई गई है ताकि वो कीड़ों को निकाल सके मिट्टी में से या ट्रंक में से। जैसे मान लीजिए ये पेड़ है, पेड़ का ट्रंक है, इसकी गहराई में से अगर कीड़े निकालने हैं तो इसको पतली सी एक बीक टाइप फॉर्मेशन चाहिए। दूसरा, अब मान लीजिए पैरट है, पैरट की आपने बीक देखी होगी कितनी मोटी और कितनी सॉलिड होती है। ये स्ट्रॉन्ग बीक इसलिए होती है ताकि वो नट्स को क्रश कर सके, बहुत टाइट और स्ट्रॉन्ग चीजों को भी तोड़ने का दम रखती है स्ट्रॉन्ग बीक जो होती है। ऐसे ही अगर आप देखोगे बगुले जो होते हैं या कई सारे ऐसे जानवर होते हैं जिनकी ऐसे करके you know flat beak होती है। ये फ्लैट बीक इसलिए होती है ताकि वो मछली पकड़ सके। अगर पतली बीक होगी तो इसमें मछली नहीं फंस पाएगी, इसमें भी मछली नहीं फंस पाएगी, बट इसमें वो जनरली फिशेस को फंसा लेते हैं, इसलिए इनके पास इस तरीके से स्ट्रक्चर्स डेवलप हुए हैं। सिमिलरली आप देखिए हर एक के पंजे अलग अलग हैं, ये हर एक के पंजे एज पर दी स्ट्रक्चर्स कि वो किस जानवर को खाते हैं उसी के अकॉर्डिंग डेवलप हुए हैं उनके नाखून भी। एक और एग्जांपल देखते हैं अडेप्टेशन का। Mammals in the colder climate have shorter ears and limbs to minimize the heat loss. इसी को हम एलन का रूल कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है एलन्स रूल। एक बार ध्यान से देखते हैं एलन्स का रूल कहता क्या है। देखिए एलन का जो रूल है वो ये कहता है कि मैमल्स, और मैमल्स में भी कौन से मैमल, वार्म ब्लडेड, भाई वार्म ब्लडेड एनिमल्स की बात हो रही है यहाँ पे कि वार्म ब्लडेड एनिमल जो कोल्डर क्लाइमेट में मिलते हैं यानी ठंडे इलाके में मिलते हैं, उनके जो आंख, नाक, कान, हाथ, पैर वो जनरली छोटे होते हैं ताकि उनका हीट लॉस ज्यादा ना हो सके। तो मैं आपको पहले एक बार कंसेप्ट क्लैरिटी से समझा देता हूं, फिर उसके बाद हम एलन रूल को और बेहतर तरीके से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो ये रूल दिया किसने था? ये रूल दिया था जॉल एसएफ एलन ने 1877 के अंदर। उसी को फेमसली हम एलन्स रूल बोलते हैं। ध्यान से सुनिएगा वो क्या कहते हैं। वो कहते हैं वार्म ब्लडेड एनिमल जो कोल्डर क्लाइमेट में मिलते हैं उनके जो हाथ पैर होते हैं वो जनरली छोटे होते हैं इक्विवेलेंट टू वही एनिमल जो वार्म एनवायरनमेंट में मिलते हैं, यानी कि जिनके पास लो सरफेस एरिया होता है। अब मैं आपको पहले कंसेप्ट समझा देता हूं लो सरफेस एरिया और हायर सरफेस एरिया का। देखिए पहले तो आप मुझे एक बात बताइए, आप लोगों ने चाय पी है, बिल्कुल आप सबने चाय पी होगी, गरम गरम खाना खाया होगा, आप लोगों ने नोटिस किया होगा जब भी चाय गरम आती है तो हम क्या करते हैं उसको कटोरी में डाल के फिर पीते हैं। क्यों कटोरी में डाल के आप चाय को पीते हो? ताकि उसका सरफेस एरिया बढ़ जाए। जैसे ही सरफेस एरिया बढ़ जाता है तो होता क्या है कि जो हीट है उसका जो लॉस है वो तेजी से होता है। ये बात आप मानते हो कि नहीं मानते हो? यानी कि कोई भी गर्म वाली चीज है अगर आप उसको फैला दो, उसका सरफेस एरिया बढ़ा दो तो वो ठंडी जल्दी होगी, यानी कि हीट का लॉस बहुत तेजी से होगा। सिमिलरली अगर मैं आपसे बोलूं, अब मुझे बताओ किस जानवर में हीट लॉस ज्यादा होगा, हीट लॉस इंक्रीज किसमें होगा? उन जानवरों में जिनमें सरफेस एरिया ज्यादा है या उन जानवरों में जिनमें सरफेस एरिया कम है? तो आपका आंसर होगा सर उस एरि-, उस जानवर में जिसका सरफेस एरिया बहुत ज्यादा है उसमें हीट लॉस बहुत ज्यादा होगी। तो अब मैं आपसे एक और चीज कहता हूं, there is something known as surface area to volume ratio.
Surface area to volume ratio. अब आपको सिर्फ सरफेस एरिया चेक नहीं करना है, सरफेस एरिया के कंपैरिजन में वॉल्यूम का रेशियो भी चेक करना है। और जब आप सरफेस एरिया को वॉल्यूम के रेशियो के साथ कंपेयर करते हो, अगर surface area to volume ratio कम आएगा तो याद रखना हीट लॉस भी कम होगा, और surface area to volume ratio अगर ज्यादा आएगा तो आप ये बोलोगे कि हीट लॉस ज्यादा होगा। तो याद रखना सिंपल सी बात है, अभी आपको सिर्फ सरफेस एरिया पे ध्यान नहीं रखना है, आपको सरफेस एरिया टू वॉल्यूम पे ध्यान रखना है। तो सरफेस एरिया टू वॉल्यूम कम तो हीट लॉस भी कम, सरफेस एरिया टू वॉल्यूम ज्यादा हीट लॉस भी ज्यादा। तो अब मुझे बताओ ऐसा कौन सा जानवर होगा जिसका surface area to volume ratio, uh, you know ज्यादा होगा या कम होगा? ये डिपेंड करेगा वो मिलता कहाँ है। तो जॉन, uh, जो जॉन एसएफ एलन है, उन्होंने एक चीज पता लगाई, उन्होंने ये पता लगाया कि यार जो ठंडे इलाकों में जानवर मिलते हैं, जो ठंडे इलाकों में मिलते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये रहा वो जानवर जो ठंडे इलाके में पाया जा रहा है और यही सेम इसके ही फैमिली का या इसी के क्लोज रिलेटिव है जो गर्म इलाके में मिलता है। तो ये हॉट में मिलता है, ये कोल्ड में मिलता है। तो इन्होंने कहा कि हॉट और कोल्ड में अगर आप देखोगे तो इसके जो ईयर हैं और इसके जो ईयर हैं इसमें एक फर्क है। क्या फर्क है? इसके ईयर्स जो हैं वो बहुत लंबे हैं, लेंदी हैं, जबकि इसके ईयर शॉर्ट हैं। दूसरा, अगर आप देखो इसके टांगे और इसकी टांगे, उसमें भी फर्क है। यानी कि जॉल एसएफ एलन ये बताते हैं सिंपल परिभाषा में कि ठंडे इलाकों में जो जानवर पाए जाते हैं उन्हीं की सेम और क्लोज रिलेटिव्स अगर गर्म में आप चेक करोगे तो आपको एक चीज नोटिस होगी कि ठंडे इलाकों में पाए जाने वाले जानवर अपनी हीट लॉस को बचाना चाहते हैं, यानी हीट लॉस को कम करना चाहते हैं, और इस हीट लॉस को कम करने के लिए अपने हाथ पैर इनके एडेप्टेशंस में छोटे हो गए, जिससे कि इनका surface area to volume ratio कम हो गया, जिसकी वजह से हीट लॉस कम हो गया। जबकि यहां पर अगर आप देखोगे इनको हीट का जो लॉस है गर्म वाले इलाके में ज्यादा करना होता है, तो इनका surface area to volume ratio जो है वो ज्यादा है, इस वजह से हीट लॉस ज्यादा होती है। सो याद रखना, in colder climates greater the exposed surface area, greater the loss of heat and energy. So living organisms in cold climates need to conserve as much energy as possible. So low surface area to volume ratio helps in conserving heat. और याद रखना high surface to volume ratio में क्या होता है, high surface to volume ratio में ऑब्वियसली हीट का लॉस ज्यादा होता है। अच्छा, हीट का लॉस अगर ज्यादा होगा तो वो जानवर ठंडे इलाके में तो नहीं रह पाएगा, यानी कि वो मर जाएगा, क्योंकि हीट एकदम से निकल गई तो वो अपने आप को बचाएगा कैसे। इसीलिए एक सवाल और पूछ सकता है यूपीएससी कि छोटी-छोटी जो पक्षी हैं, छोटी-छोटी बर्ड्स हैं, वो हमें क्यों नहीं देखने को मिलती कोल्डर रीजन्स में। आपको बड़ी पक्षियां देखने को मिल जाएंगी, जनरली बहुत छोटी-छोटी जो डोडो टाइप बर्ड्स होती हैं या बहुत छोटी-छोटी स्पैरो टाइप बर्ड्स होती हैं, ये आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेगी कहां पर, कोल्डर रीजन्स में। तो कोल्ड वाले रीजन्स में ऐसा क्यों है कि ये देखने को नहीं मिलती? क्योंकि एक्चुअल में देखो, एक्चुअल में यहां पर पॉइंट ये है कि ऑल दो उनका सरफेस एरिया स्मॉल है, स्मॉल सरफेस एरिया तो है किनके पास, इनके पास जो ये छोटी पक्षियां हैं इनके पास स्मॉल सरफेस एरिया है, बट जब हम इनका surface area to volume ratio check करते हैं तो वो बहुत हाई निकल के आता है, इसलिए उनकी हीट लॉस हो गई, जिसकी वजह से एवोल्यूशन के प्रोसेस में या जिसकी वजह से हजारों सालों में वो पहले वहां पे थे तो सही, बट वो मर गए और वो वहां पर फिर डेवलप अडेप्ट नहीं कर पाए, तो सर्वाइव ही नहीं कर पाए कोल्ड रीजन्स में। इसलिए गर्मियों वाले इलाकों में आपको छोटे छोटे पक्षियां देखने को मिल जाते हैं। जैसे इस एग्जाम्पल से भी आप देख सकते हो, यहाँ पे अगर आप नोटिस करो वॉल्यूम दोनों का बिल्कुल बराबर है। देखो वॉल्यूम के मामले में दोनों बिल्कुल बराबर है, एक का सरफेस एरिया 24 है, एक का सरफेस एरिया 28 है। इसका सरफेस एरिया ज्यादा है, हायर सरफेस एरिया, इसका सरफेस एरिया कम है। तो कायदे से नियम के अनुसार मैं आपसे बोलूं तो इसमें हीट लॉस ज्यादा होना चाहिए, जबकि इसमें हीट लॉस कम होना चाहिए, बट ऐसा नहीं है। अगर आप नोटिस करेंगे इसका surface area to volume ratio कम निकल के आया है इसके कंपैरिजन में, इसलिए इसमें हीट लॉस कम होगी और इसमें हीट लॉस ज्यादा होगी। हमेशा surface area to volume check करोगे, सिर्फ सरफेस एरिया चेक नहीं करोगे। ऐसे एक और व्यक्ति थे बर्गमैन। बर्गमैन ने भी एक अपना जो रूल था, नियम था, वो दिया था। उन्होंने क्या बोला था कि कोल्ड क्लाइमेट में जो जानवर मिलेंगे उनका शरीर लार्ज होगा इंडिविजुअल्स का इन कंपैरिजन टू वो जानवर जो गर्म वाले इलाके में मिलते हैं। जैसे ये फॉक्स को देखो आप, ये ठंडे इलाके में मिलता है, ये गर्म इलाके में मिलता है, दोनों ही क्लोज रिलेटिव्स हैं एक दूसरे के। तो बर्गमैन क्या बोलते हैं कि lower surface area to volume ratio मतलब कि हीट में कमी आ जाती है। सो जनरली वो ये कहते हैं कि आप कभी भी नोटिस कर लीजिए, ठंडे इलाकों में आपको जानवर का साइज, अब जानवर का साइज मैं जनरली नहीं बोल रहा हूं, उसी के क्लोज रिलेटिव के कंपैरिजन में कह रहा हूं। तो वो कह रहे हैं कि आप जा करके जब चेक करेंगे उस जानवर का साइज ठंडे इलाकों में, बार बार मैं आपसे कह रहा हूं ठंडे इलाकों में कोल्ड टेम्परेचर्स में, तो उसका साइज बढ़ा हुआ दिखेगा इन कंपैरिजन टू वही जानवर के क्लोज रिलेटिव का साइज उसके वार्म टेम्परेचर्स में, तो आप देखेंगे वो छोटा मिलेगा। इसी को बर्गमैन्स रूल भी बोला जाता है। अच्छा, एलन वर्सेस बर्गमैन, एलन और बर्गमैन का डिफरेंस क्या था? दोनों ने कोल्ड टेम्परेचर्स में जानवरों के साइज की बात करी है अकॉर्डिंग टू दी हीट या टेम्परेचर। तो बर्गमैन फोकस करते हैं ओवरऑल बॉडी साइज पे। बर्गमैन क्या बोलते हैं? टोटल बॉडी साइज जो होगा वो बड़ा मिलेगा, जैसे इसका टोटल बॉडी साइज बड़ा है इसके कंपैरिजन में। जबकि एलन क्या बोलते हैं कि पर्टिकुलरली उसके कान, आंख, नाक, लिम्स, यानी कि उसके कुछ हिस्से छोटे होंगे किसके कंपैरिजन में, जो कि वो वार्म टेम्परेचर्स में मिलते हैं। चलिए अब बात करते हैं कोकोनट इन वाटर। ये भी एक तरीके का क्या है, अडेप्टिव प्रोसीजर है कि जो फाइब्रस कोटिंग होती है, आप लोगों ने देखी होगी कोकोनट के बाहर, है ना, नारियल के बाहर, ये अलाउ करती है ताकि वो ऊपर तैर सके। तो तैरने के लिए ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अडेप्टेशन है। हेलोफाइट्स, हेलोफाइट्स कौन से होते हैं?
वो पर्टिकुलर तरीके के ऑर्गेनिज्म होते हैं जो हाई सॉल्ट एनवायरनमेंट में जिंदा रह सकते हैं, जैसे कि पर्टिकुलरली मैनग्रोव्स। मैनग्रोव्स के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, but mangroves are nothing but a type of adaptive halophytes जो कि बहुत ही ब्रैकिश इकोसिस्टम के अंदर डेवलप होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देखेंगे salt marshes, coastal area, saline soil, इसमें ये यहाँ पर रहते हैं। तो इनके जो एडेप्टेशंस में फ्लावरिंग शेड्यूल अलग होता है नॉर्मल प्लांट्स के कंपैरिजन में। यहाँ पे सिक्वेस्ट्रेशन होता है वैक्यूल्स में से किस चीज का, एक्सेस नमक का। अगर एक्सेस सॉल्ट आ जाता है तो वो क्या है, पत्तियों में से ही बाहर निकल जाता है, टॉक्सिक आयंस भी बाहर निकल जाते हैं। आप देखेंगे रिस्ट्रिक्टिव जो एंट्री होती है आयंस एट रूट्स, यानी कि रूट्स में इस तरीके का स्ट्रक्चर्स होते हैं कि एक्सेस नमक एंटर ही ना कर पाए। सो ये सारे जो मेथड्स हैं, ये सारे जो स्ट्रक्चर्स हैं, हमें एक ही चीज पे इंडिकेट करते हैं कि हेलोफाइट्स भी एक तरीके का अडेप्टिव मैकेनिज्म है। चलिए एक और अडेप्टिव मैकेनिज्म को देखते हैं, हाइबरनेशन। हाइबरनेशन यानी कि ये एक तरीके का अडेप्टिव मैकेनिज्म है जो कि ठंडे इलाकों में देखा जाता है। तो what is hibernation? Hibernation एक तरीके के जानवर की वॉलेंट्री, यानी कि एक तो याद रखना ये जान के करता है, वॉलेंट्री खुद से अपनी इच्छा से करता है। एक इस तरीके की एक्टिविटी है जो कि जानवर अपने आप को बचाने के लिए करता है ठंडे इलाकों में। अब सोच के देखिए, पोलर बियर्स की हम बात कर रहे हैं। अब ये पोलर बियर्स जो हैं इनको अपनी एनर्जीज को बचा के इसलिए रखना पड़ता है क्योंकि आप देखेंगे आर्टिक एंटार्क्टिक में जो ठंड वाला इलाका है वो 8 से 9 महीने का होता है, जबकि जो थोड़ी बहुत गर्मी होती है वहां पर जो पानी बनता है, बर्फ पिघलती है, वो 2-3 महीने होती है, जब बिल्कुल एक्सट्रीम हीट वहां पे पहुंच पाती है, बिल्कुल गर्मी हो रही होती है, तब वहां पे 2-3 महीने you know बर्फ पिघलती है, पानी बनता है। अब जब बर्फ पिघलती है, पानी आता है, तब जाकर के आप देखोगे पोलर बियर है वो वहां पे शिकार कर सकता है, मछलियां पकड़ सकता है, अपने खाने को खा सकता है। बट वो 8 से 9 महीने क्या करेगा, जब सब कुछ जमा हुआ है तो वो क्या करता है, एक गहरी नींद में चले जाता है, यानी कि हाइबरनेशन मोड में पहुंच जाता है। वो अपने सारे स्ट्रक्चर्स के जो you know उसकी बॉडी के अंदर चल रहे होते हैं वो मेटाबॉलिक डिप्रेशन की कंडीशन में पहुंच जाता है। अपनी सारी बॉडी के एक्टिविटीज को एकदम रिड्यूस कर देता है, एकदम कम कर देता है, ताकि उसकी बॉडी में खर्चा ज्यादा ना हो। जैसे मैं आपको एक चीज बोलूं, there is something known as basal metabolic rate. आप जब भी अगर आप जिम करते हैं तो आपको ये चीज जरूर पता होगी कि भैया what is basal metabolic rate. Basal metabolic rate होता है कि आप नॉर्मल जो एक्टिविटीज करते हैं, जैसे कि मैं खाना खा रहा हूं, अभी मैं बोल रहा हूं, मैं सुन रहा हूं, ठीक है, मैं डाइजेशन कर रहा हूं, ये सारे प्रोसीजर में भी, चलने में, उठने में, हाथ को मूव करने में, ये सब में भी हमारी बॉडी एनर्जी को यूज करती है।
ऐसा नहीं है एनर्जी सिर्फ तभी यूज होती है जब आप जिम जाते हो, तो एनर्जी तो आपकी नॉर्मल प्रोसीजर में भी यूज होती है। मेटाबॉलिक या मेटाबॉलिज्म जिसे हम कहते हैं वो जनरली, uh, यू नो एनर्जी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी फिजिकल एक्टिविटी कितनी है। तो आप नॉर्मल एक्टिविटी करते हैं तो आपका एक बेसल मेटाबॉलिक रेट आता है, आप बहुत ज्यादा एक्टिविटी करते हैं तो ज्यादा आता है। बेसल मेटाबॉलिक रेट का मतलब है कि अगर आप कोई एक्टिविटी भी नहीं करते, कुछ भी नहीं करते हैं, तो बेसिक मिनिमम आपको इतनी कैलोरीज तो चाहिए ही चाहिए दिन में। क्यों? क्योंकि आपका शरीर, आपकी किडनी, आपका लिवर, आपका हार्ट, लंग्स सब फंक्शन कर रहे हैं, ब्रेन फंक्शन कर रहा है, इसमें भी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। तो अगर आप अपना वेट बढ़ाना चाहते हैं तो बीएमआर जो आता है, मान लो आपका बीएमआर आता है 1600 कैलोरी, तो इससे थोड़ा सा ज्यादा खा लो तो आपके शरीर में फैट एक्यूमुलेट होने लग जाएगा। अगर आपका बीएमआर 1600 है और आपको अपना यू नो वेट लॉस करना है तो इससे कम खा लो, तो आपकी बॉडी में से जो पहले से बचा हुआ फैट है उसी को बॉडी यूज करने लग जाएगी, क्योंकि 1600 कैलोरीज तो किसी भी सूरत में वो खाएगी ही खाएगी, यूज तो करेगी ही करेगी। सो मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं कि हर एक का एक मेटाबॉलिक रेट होता है और उसकी अकॉर्डिंग उसकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स होती हैं। सिमिलरली जो ठंड में रहते हैं जानवर या फिर पोलर बियर है, इसका भी एक मेटाबॉलिज्म है, इसकी भी एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स हैं। तो ये जब चलता है, खाना खाएगा, फिश को पकड़ेगा और वो पूरे 12 महीने अगर अपने खाने को खोजता रहेगा तो उसकी बॉडी में से एक्सेस एनर्जी की रिक्वायरमेंट बनेगी और वो मर जाएगा। तो वो क्या करता है, 8 से 9 महीने एकदम ग्रेट डीप स्लीप में पहुंच जाता है, गहरी नींद में पहुंच जाता है, एकदम सो जाता है। आप कह सकते हो इस तरीके से सो जाता है कि उसकी बॉडी में जो मेटाबॉलिज्म है या एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स है वो बहुत ज्यादा कम हो जाती हैं, जिससे कि क्या होता है, जिससे कि उसकी बॉडी में एनर्जीज बची रहती हैं। और जब वहां पर गर्माहट वाला टेम्परेचर आता है वो उठता है, मछलियां खाता है, अपनी बॉडी में वो सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करता है और फिर हाइबरनेशन मोड में चले जाता है। This hibernation mode can be from weeks to months, पूरे पूरे 8-8 9-9 महीने भी हो सकता है। अच्छा, ये उठते हैं बीच बीच में, सर्टेन वीक्स में, ऐसा नहीं है कि उठते ही नहीं है, गहरी नींद में पड़े हैं तो पड़े हुए हैं, कभी कभार उठते हैं बीच में। वो इसलिए उठना भी जरूरी है ताकि अपनी बॉडी को थोड़ा सा रिप्लेनिश कर लें। दूसरा होता यह है कि अगर ये एक ही जगह पड़े हुए रहते हैं तो कीड़े वीड़े लग जाते हैं इनके शरीर पे, तो उस पैरासाइट्स को हटाने के लिए भी ये उठते हैं ताकि इनका इम्यून सिस्टम थोड़ा सा बूस्ट हो जाए। चलिए दोस्तों, और बात करते हैं कि और क्या नए एग्जाम्पल्स हैं जो अडेप्टेशन से रिलेटेड हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे बियर, बैट, फ्रॉग्स, ये सब हाइबरनेशन करते ही हैं, आप देखेंगे। बट एक चीज याद रखना, हाइबरनेशन जो है जरूरी नहीं है सिर्फ कोल्ड टेम्परेचर्स में ही हो, हाइबरनेशन गर्म वाले ट्रॉपिकल एरियाज में भी हो सकता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ ठंडे इलाकों में ही हो, it can be in the tropical areas as well.
Temperature isn't always a factor as some species hibernate in response to food shortages also. So याद रखना, सिर्फ टेम्परेचर ही इसका एक मेन कारण नहीं है, अगर उनको खाना नहीं मिलता उसके लिए भी जानवर हाइबरनेट कर जाते हैं। बट हाँ, जब भी हाइबरनेशन बोला जाता है, सबसे पहला लेमैन टर्म्स में, कॉमन टर्म्स में पहला जो आंसर आता है वो आता है विंटर्स, यानी कि ठंडे इलाकों में। ऐसे ही एक और टर्म है जिसको बोलते हैं ब्रूमेशन। ब्रूमेशन क्या होते हैं? Brumation is generally done by the reptiles. जब मैं बोलता हूं रेप्टाइल्स इसी तरीके से अपने शरीर को कुछ समय के लिए मेटाबॉलिक डिप्रेशन में चले जाते हैं, सेम जैसा हाइबरनेशन है वैसा ही है, बट वो कौन जाते हैं? रेप्टाइल्स। मैमल्स जाते हैं तो हाइबरनेट बोलते हैं, रेप्टाइल्स जाते हैं तो ब्रूमेट बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखो क्रोकोडाइल, ये क्रोकोडाइल जो अपने you know थोड़ा सा मुंह ऊपर करके और फिर बर्फ के अंदर सो जाता है ताकि टेम्परेचर को भी मेंटेन कर सके, प्लस वो मरे भी ना। तो ये एक तरीके का ब्रूमेशन है। और टर्टल्स जो हैं जनरली सारे रेप्टाइल्स ये इसी ब्रूमेशन के प्रोसीजर में आते हैं। ऐसे ही एक और शब्द है जिसको बोलते हैं torpor. What is the meaning of torpor? Torpor is nothing but a temporary hibernation. बहुत छोटे समय के लिए होता है। देखो अगर लंबे समय के लिए होता है तो हाइबरनेशन बोलो, वीक्स, मंथ्स, लंबा समय, बहुत एक ही दिन के लिए हो, विद इन 24 घंटे में 5 घंटे 8 घंटे कोई जानवर जो है हाइबरनेशन वाले मोड में जाता है तो बोलो टॉर्पोर कर रहा है। Unlike hibernation, torpor is a involuntary, यानी कि टॉर्पोर जो है वो इनवॉलेंट्री है, खुद से अपनी मर्जी से नहीं जा रहा है, वो अपने आप ऑटोमेटिकली उसके शरीर में इनवॉलेंट्रीनेस है, वो अपने आप टॉर्पोर वाली स्टेट में चले जाता है। जैसे अगर मैं एग्जांपल में बोलूं, हम सब सोते हैं, मैं और आप हम सब सोते हैं ना, ये भी एक टॉर्पोर है। क्यों? क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, अपने उस समय हमारे मेटाबॉलिक डिप्रेशन को हम लोग कम कर देते हैं ताकि एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स को कम कर दिया जाए। सो एक तरीके से याद रखिएगा, जो ये कई सारे जानवर जो ये सोते हैं डेली दिन में हाइबरनेट करते हैं, इसको हम टॉर्पोर कहते हैं। हाइबरनेशन बहुत लंबे समय के लिए होता है। ऐसे ही एक और वर्ड है एस्टिवेशन। एस्टिवेशन वर्ड होता है हॉट टेम्परेचर में, यानी कि गर्माहट में। जैसे हाइबरनेशन ठंडे में होता है, ब्रूमेशन रेप्टाइल्स में होता है, टॉर्पोर दिन में होता है, एक ही दिन में शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए। एस्टिवेशन गर्म इलाकों में पाए जाने वाले जानवर करते हैं। And this is also a type of animal dormancy, यानी कि यहाँ पे भी एनिमल जो है अपने मेटाबॉलिक डिप्रेशन में ही जाता है, बट ये समर्स में होता है। और ये कौन कौन करते हैं? Snails, tortoise, certain species of rodents. अच्छा, एक चीज देखिए, एस्टिवेशन हो चाहे टॉर्पोर हो चाहे ब्रूमेशन हो चाहे हाइबरनेशन हो, ये सभी एक type of temporary state of inactivity है, यानी कि ये सभी स्पीशीज डॉर्मेंसी है। ऐसे ही डेजर्ट लिजर्ड, स्नेक्स, ये सब क्या करते हैं, गड्ढा बना के ऐसे जमीनों के अंदर रहते हैं। ये भी एक तरीके का अडेप्टेशन प्रोसीजर है ताकि वो अबव ग्राउंड की हीट से अपने आप को बचा सके। एक और एग्जांपल देखिए, अडेप्टेशन, आई थिंक आपको अब ये क्लैरिटी के साथ समझ में आने लग गया होगा व्हाट इज अडेप्टेशन। एक अडेप्टेशन का एग्जांपल है एक्सट्रीमोफाइल। एक्सट्रीमोफाइल क्या होते हैं? वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो सर्वाइव कर सकते हैं बिल्कुल एक्सट्रीम एनवायरनमेंट्स में, उनको कहते हैं एक्सट्रीमोफाइल। एक्सट्रीमोफाइल जैसे for example extreme temperature, extreme pressure, extreme radiation, extreme salinity, extreme pH. अभी आगे मैं आपको दिखाऊंगा उनको क्या क्या नाम बोलते हैं, बट हाँ वो सब एक्सट्रीमोफाइल है।
ऐसे ही उनमें से एक एक्सट्रीमोफाइल वो है जिसको बोलते हैं हाइपर थर्मोफाइल। थर्मो मीन्स आप जानते हैं टेम्परेचर से रिलेटेड बात हो रही है, हॉट एनवायरनमेंट की बात हो रही है। हाइपर मतलब वो सभी you know organism जो 60 डिग्री सेल्सियस और उससे ऊपर भी सर्वाइव कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे नोटिस करेंगे psychrophiles, mesophiles, thermophiles and hyper thermophiles. तो ये जो हाइपर थर्मोफाइल्स हैं ये कौन से जानवर हैं? ये वो जानवर हैं जो अबव 60 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे डेवलप हो सकते हैं। For example archaea bacteria, they flourish in hot springs and deep sea hypothermal vents. ऐसे ही आप देखिए सम अदर टर्म्स या इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए जो बहुत ही हाईली एसिडिक है, एसिडोफाइल, हाईली एल्कलाइन में रह सकते हैं, एल्कलोफाइल, you know इसी तरीके से सल्फोफाइल जो हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सल्फर हैं। ऐसे ही आप देखिए जो मेटल्स में टॉलरेंट है उनके कहते हैं मेटलो टॉलरेंट, ऑस्मोफाइल जो हाई शुगर को कॉन्सेंट्रेशंस को you know use कर सकते हैं, जो रेडियो रेजिस्टेंट होते हैं, आयोनाइजिंग तो रेडियो रेजिस्टेंट। तो आप एक बार इन सबको देख लीजिए, नाम याद रखिएगा, आपसे पूछे जा सकते हैं मैच दी फॉलोइंग करके। एक और पॉइंट है यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट जिसको बोलते हैं एक्लेमेटाइजेशन। What is acclimatization? तो देखिए अडेप्टेशन जो है, अभी मैंने ये सारे एग्जांपल्स आपको अडेप्टेशन के बताए हैं। Adaptation is a slow and a gradual process, यानी कि ये एक स्लो और ग्रेजुअल प्रोसेस है। ये over the time period generations निकल जाती हैं तब आता है। जबकि एक्लेमेटाइजेशन क्या है, एक सडन चेंज है, सडन स्टिमुलस जब मिलता है उस समय एक सडन एडजस्टमेंट होती है शरीर के अंदर, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्लेमेटाइजेशन। और ये जो है अडेप्टेशन में कब कन्वर्ट हो पाता है, ये अडेप्टेशन में तब कन्वर्ट हो पाता है जब बहुत साल निकल जाएं, after many many generations, after long period of time आप देखेंगे वो जनरेशंस में अडेप्टेशन बनता है, बट इनिशियली वो एक्लेमेटाइजेशन बन जाता है। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं एक्लेमेटाइजेशन का। आप मुझे एक चीज बताइए, अभी आप एकदम से ठंड वाले इलाके में चले जाते हैं, ठंड वाले इलाके में जाते हैं तो जनरली आपने देखा होगा जो बहुत ज्यादा you know एकदम से ठंडा इलाका होता है वहां पर हमारे जो हाथ पैर हैं वो कई बार उनकी स्किन में क्रैक आ जाते हैं, होठ जो हैं फट जाते हैं कुछ लोगों के। ये क्या है, एक तरीके का आपके बॉडी का इमीडिएट रिस्पॉन्स, और ये इमीडिएट रिस्पॉन्स क्या है, एक्लेमेटाइज करने का। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा जब ठंड लग रही होती है तो हमें शिवरिंग हो रही होती है। शिवरिंग नहीं होती है, वो एक्चुअल में हमारा शरीर जो है वो बॉडी में हीट जनरेट करने की कोशिश कर रहा होता है, उसी को हम शिवरिंग बोल देते हैं। जब बुखार आता है तो आपने देखा है पसीना निकल जाता है, वो पसीना इसलिए निकलता है आपकी बॉडी में से हीट लॉस हो जाए। बहुत किसी को तेज बुखार है उसको पैरासीटामोल खिला दो और उसको थोड़े you know ठंडे इलाके से हटा के गर्म वाले इलाके में रख दो, पसीना निकलेगा, उसी साथ बुखार भी निकल जाएगा, क्योंकि बॉडी अपना हीट को लॉस कर चुकी है। इसे कहते हैं एक्लेमेटाइज कर देना। बॉडी का इनिशियल रिस्पॉन्स होता है ये, एकदम से रिस्पॉन्स आता है जब आप नए एनवायरनमेंट में जाते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा कि आप एकदम से you know बहुत ही गर्मी वाले इलाके में चले गए, आपको टैनिंग हो गई, ये भी एक तरीके का you know procedure है, एक्लेमेटाइजेशन वाला प्रोसीजर है, ये सब एक्लेमेटाइज होता है। आप एक्लिमेटाइज को अगर बहुत ही अच्छे तरीके से जानना है तो आप क्या करिए, यहाँ से पहाड़ों पे चले जाइए, माउंटेन्स पे। जैसे ही आप माउंटेन्स पे जाएंगे तो आप जब ट्रैकिंग करेंगे तो आपको ऑक्सीजन लेने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, आप एकदम से ऑक्सीजन नहीं ले पाएंगे, तो कुछ दिन लगेंगे आपको, बट हाँ आप वहां पे एक्लिमेटाइज कर जाएंगे थोड़ा सा, वहां पर आप you know आपकी बॉडी जो है थोड़ी सी इस तरीके की स्टेट में आ जाएगी कि हाँ आप ले पा रहे हैं वहां पर जाकर के सांस। बट वही व्यक्ति वही व्यक्ति जो नेचुरली माउंटेन्स में पैदा हुआ है, वहीं रहा है, उसके जनरेशन्स वहीं निकली हैं, उसको इस तरीके की कोई तकलीफ नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि उसकी बॉडी अडेप्ट कर चुकी है, आपकी बॉडी अभी एक्लिमेटाइज करी है। फर्क है एक्लिमेटाइज और अडेप्टेशन में। So acclimatization is generally reversible. अब मेरे कहने का मतलब ये, जैसे आपके होठ फट गए, आप वापस अगर नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाओगे तो आपके होठ वापस सही हो जाएंगे, आप वापस से प्लेन्स में आ जाओगे तो आपकी बॉडी में उतना ही आरबीसी बनेगा जितना नेचुरली बनता आया है। क्योंकि जब आप माउंटेन्स में गए थे तो आपकी बॉडी में हायर आरबीसी का प्रोडक्शन होना स्टार्ट हो गया था। क्यों? क्योंकि आपको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट ज्यादा थी। बट वही वो व्यक्ति जो माउंटेन्स में नेचुरली बना है उसकी बॉडी में कोई ऐसा हायर आरबीसी का कंटेंट नहीं डेवलप होता, क्योंकि उसके शरीर तो वैसे ही अडेप्टेड है और अडेप्टेशन जो है वो इरिवर्सिबल होता है। तो याद रखना, बॉडी कंपनसेट करती है लो ऑक्सीजन को by increasing the red blood cells production, और ये एक तरीके का एक्लिमेटाइजेशन है जो ओवरकम करता है माइनर प्रॉब्लम्स को जो सराउंडिंग्स में आती हैं। चलिए दोस्तों, अब हम लोग थोड़ा सा प्रयास करते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं और चेक करते हैं कि आपकी अंडरस्टैंडिंग कहां तक पहुंची है और किस लेवल पे आप लोग ये टॉपिक को समझ पाए हैं। पहला क्वेश्चन है, some micro organisms can grow in environment with temperature above the boiling point of water. जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है, कुछ ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो टेम्परेचर ज्यादा में भी क्या कर सकते हैं, रह सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। और जैसा कि आपने देखा यहाँ पर एक वर्ड है कैन। जब भी मैं आपसे कैन वर्ड के बारे में बोलूं तो याद रखना पॉसिबिलिटी शो होती है, और पॉसिबिलिटी है तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी और प्रीलिम्स के अंदर एक गांठ बांध लीजिए, साइंस में और you know कहीं पे रिसर्च में, स्पीशीज के अंदर कभी भी बहस नहीं करनी हमें यूपीएससी वालों से कि ऐसी कोई स्पीशी नहीं है। क्यों? हो सकता है कहीं ना कहीं डिस्कवरी हो रही हो, क्योंकि देखो जनरली 90% स्पीशीज जो पानी के अंदर रहती हैं और 85% स्पीशीज जो लैंड पे रहती हैं उनके बारे में हमें नॉलेज भी नहीं है। सो, कहीं ना कहीं ऐसी कोई ना कोई स्पीशीज जरूर होगी, हाँ करके आ जाओ। दूसरा देखिए, some micro organisms can grow in environment with temperature below with freezing point. Some micro organisms, हाँ कोई ना कोई जरूर होगा, और वैसे भी है ठंडे इलाकों में भी आप देखेंगे कहीं ना कहीं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो below freezing point of water के भी रहते हैं। थर्ड देखिए, some micro organisms can grow in highly acidic environment, जो अभी हम लोगों ने देखा एसिडोफाइल, बिल्कुल सही बात है, only three is the option. Which among the following are the examples of adaptation? Adaptation का एग्जांपल बताना है। आर्किया बैक्टीरिया, यानी कि एक हाइपर थर्मोफाइल हम कह सकते हैं इसको। Flourish in hot springs and deep sea vents. ये डीप सी वेंट्स वही जगह है जो लाइक सी में आपको देखने को मिलते हैं, ट्रेंचेस, बहुत गहराई वाले एरियाज या हाइपोथर्मल वेंट्स जहां पे बहुत ज्यादा गर्मी होती है। क्या वहां पर कुछ बैक्टीरियाज रह सकते हैं? बिल्कुल रह सकते हैं। अभी हम लोगों ने देखा था hyperthermophile. Every winter thousands of migratory birds visit bird sanctuary, Bharatpur bird sanctuary in Rajasthan. जी हाँ, हर साल विंटर के महीने में आते ही हैं और ये वाला जो मौसम है इसमें एक बिहेवियरल पैटर्न शो होता है, इसलिए ये एडेप्टेशन का ही एग्जाम्पल है। People living at high altitudes have a higher RBC than people living in plains. पहली चीज आप एक बार बहुत क्लियर कट समझ लीजिए कि वो व्यक्ति जो प्लेन्स से अभी माउंटेन्स में गया है उसकी बॉडी में तो आरबीसी ज्यादा बनेगा। क्यों? क्योंकि एक्लेमेटाइजेशन का प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा। और आप जानते हैं what is acclimatization. Acclimatization is a sudden adaptation. आप कह सकते हैं कि सडन चेंजेस जो हमारी बॉडी में आते हैं, इट्स नॉट अ ग्रेजुअल, वो सक्सेसिव जनरेशंस में नहीं हुए, इनिशियली एक अडेप्टेशन का प्रोसेस स्टार्ट हुआ है बहुत इनिशियल टाइम पीरियड के लिए, and that is reversible also. But जब मैं अडेप्टेशन एक्चुअल कोर कंसेप्ट में बोलता हूं तो अडेप्टेशन इज परमानेंट. अडेप्टेशन तो सक्सेसिव जनरेशंस में आता है, ग्रेजुअली आता है, बहुत स्लोली आता है, बट आता है तो परमानेंटली आता है। अब दूसरी बात मैं आपसे बोलता हूं, एक ऐसा व्यक्ति जो रहता ही माउंटेन में है, जिसकी सक्सेसिव जनरेशंस वहीं निकली हैं, हजारों साल वहीं हो चुके हैं, वो अडेप्ट कर चुका है उस एनवायरनमेंट में, उसकी बॉडी में आरबीसी ज्यादा नहीं होगा। बात समझ रहे हो आप? आरबीसी ज्यादा वहां होगा जहां पर एक्लेमेटाइजेशन का प्रोसीजर हो रहा है। मैं अगर यहां से माउंटेन जाऊंगा, माउंटेनियस एरियाज पे जाऊंगा, तो मेरी बॉडी में आरबीसी का ज्यादा होगा। बट वो व्यक्ति जिसकी पचासों पीढ़ियां वहीं निकली हैं, उसकी बॉडी में और मेरी बॉडी में प्लेन्स में रहते वक्त आरबीसी का फॉर्मेशन बिल्कुल एग्जैक्टली सेम होगा। और यहाँ पे ऑप्शन एक्लेमेटाइजेशन का नहीं एग्जाम्पल, यहां पर पूछा क्या जा रहा है, adaptation. So answer is one and two only, क्योंकि थर्ड इज एक्लिमेटाइजेशन का एग्जाम्पल, नॉट अडेप्टेशन. अडेप्टेशन में तो जो एल्टीट्यूड पे रहता है, चाहे वो प्लेन्स पे रहता है, दोनों का सेम ही होगा आरबीसी। चलिए, how do plants in desert adapt to conditions of low moisture? Come moisture में कैसे रहते हैं? लीव्स और जो स्टेम्स होते हैं वो सक्लेंट होते हैं, वैक्सी होते हैं, जूसी लाइक सब्सटेंस होता है, वाटर स्टोरिंग होता है, बिल्कुल सही है। सम प्लांट्स के स्टेम्स भी क्लोरोफिल रखते हैं और फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया। कुछ प्लांट्स जर्मिनेट करते हैं और रिप्रोड्यूस करते हैं सिर्फ रेनी सीजन में, ये बात बिल्कुल सही है। कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ जब बारिश पड़ती है, मानसून का समय होता है, तभी ग्रोथ शो करते हैं और उसके बाद अपनी ग्रोथ को रोक लेते हैं। So answer is all of the above. Assertion reasoning का क्वेश्चन है। असर्शन में कहते हैं during times of drought the plants voluntarily, ये बात यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लांट्स खुद से अपनी ग्रोथ को रोक देते हैं और रोकने का कारण क्या है कि वो उनकी जो शरीर है उसकी बॉडी में से एब्सिसिक एसिड रिलीज होने लग जाता है, जो ग्रोथ इनहिबिटर माना जाता है, ग्रोथ को रोकने वाला माना जाता है। बिल्कुल सही है। देखिए जब भी ड्रॉट आता है तो आप जानते हैं सूखा पड़ गया, सूखा पड़ गया तो यानी कि मॉइस्चर की कमी हो गई है, तो उस समय प्लांट्स अगर बहुत तेजी से रिप्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे, बहुत तेजी से अपने आप को ग्रो करने की कोशिश करेंगे, तो उनको मॉइस्चर बहुत ज्यादा लगेगा। बट उनको पता है कि ड्रॉट लाइक कंडीशंस हर साल आती हैं, एक अडेप्टेशन का प्रोसीजर आ चुका है, उनको पता है कि यहाँ पे सूखा पड़ता है, तो उनकी बॉडी में से ऑटोमेटिकली उस समय के आसपास एब्सिसिक एसिड नाम का एक केमिकल रिलीज होता है जो उनकी ग्रोथ को इनहिबिट कर देता है, यानी कि उसकी ग्रोथ को रोक देता है। सो, आप जानते हैं कि आंसर क्या है। So A is true and R is the correct explanation. चलिए choose the incorrect pairs. Incorrect की बात हो रही है यहाँ पे। Sloping branches and needle like leaves. Needle like leaves कहां पे देखने को मिलती है? टुंड्रा, यानी कि ठंडे इलाकों में, ना कि डेजर्ट में, क्योंकि स्लोपिंग ब्रांचेस नहीं मिलती हैं। बेशक हो सकता है कैक्टस में आपको थॉर्न्स देखने को मिल जाए जो कि निडल लाइक है, बट स्लोपिंग ब्रांचेस नहीं देखने को मिलती। स्लोपिंग ब्रांचेस हमेशा ठंडे इलाके में मिलती है ताकि जो स्नो है वो एक्यूमुलेट ना हो और नीचे गिर जाए। डीप रूट्स, गहराई में बहुत ज्यादा जड़ों का जो मजबूती है वो कहां मिलती है? टाइगा वेजिटेशन में? जी नहीं, डेजर्ट वेजिटेशन में, क्योंकि आप जानते हैं डेजर्ट में जहां पर भी पानी की कमी होती है, जो रूट्स होती हैं या तो वो लेटरली बढ़ती हैं या फिर वो वर्टिकली बढ़ती हैं। अच्छा, third, waxy stem, thick leaves और नो लीव्स, ये कहां है? ऑब्वियस सी बात है डेजर्ट। अभी हम लोगों ने देखा water storing capacity, canopy, canopy tropical vegetation का एक फीचर है। होता क्या है कैनोपी? जब भी आप ट्रॉपिक्स वाले एरिया में जाएंगे तो आप देखेंगे पेड़ जो हैं वो इस तरीके से कुछ पैटर्न शो करते हैं। आप नोटिस करेंगे हर एक पेड़ एक दूसरे से लंबा होने की कोशिश करता है। क्यों? ताकि उसको सही मात्रा में क्या मिल जाए? सनलाइट मिल जाए। तो हर एक को सनलाइट चाहिए और उसके लिए वो कंपीट करता है और उसके लिए अगला पेड़ जो है पिछले वाले से थोड़ा लंबा रहता है। जब आप इसको ऊपर से देखोगे एकदम नो हेलीकॉप्टर से जाके चेक करेंगे तो आपको एक छतरी लाइक स्ट्रक्चर मिलेगा, यानी अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर मिलेगा। इस अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर को हम कैनोपी कहते हैं और ये canopy is the feature of tropical forest. बाकी बायोम्स जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तब वहां पे भी ये क्लियर कर दूंगा। सो ऑब्वियसली इनकरेक्ट पूछा गया, one two three all are incorrect, so option is C. चलिए एक और क्वेश्चन पूछा गया, consider the following statements with regard to hibernation. Hibernation से रिलेटेड है, क्या ये एक स्टेट ऑफ इनएक्टिविटी होती है? बिल्कुल है। मेटाबॉलिक डिप्रेशन है? बिल्कुल है। The process allows to conserve energy, इसी के लिए तो पूरा का पूरा प्रोसीजर रचा गया है, हाइबरनेशन का पूरा प्रोसेस ही इसी के लिए है, कंसेप्ट ही यही है। थर्ड बहुत स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है, कहते हैं electrical activity in the brain is completely ceased. देखो कंप्लीटली सीज्ड पता है कब होती है ब्रेन में एक्टिविटी? जब इंसान मर गया, जब जानवर मर गया। क्या मैं ये बोल सकता हूं हाइबरनेट करने वाला, एस्टिवेट करने वाला, टॉर्पोर में आने वाला या ब्रूमेट करने वाला जानवर मर चुका है? जी नहीं, वो एक गहरी नींद में है। अगर आप उसको डंडा मारोगे, अगर आप उसको यू नो कोई उस पर शिकार करने जाएगा तो वो अटैक कर सकता है। वो सिर्फ मेटाबॉलिक डिप्रेशन में है। मेटाबॉलिक डिप्रेशन का मतलब ये नहीं है कि वो मर गया और उसका ब्रेन काम नहीं कर रहा है, कंप्लीटली सीज्ड नहीं हो सकता। Third option is wrong, answer is one and two only. So guys thank you so much for the video and आप पुरानी वीडियोस को चेक करते रहिए, रिवाइज करते रहिए और मैं अगली वीडियो के साथ जल्दी आपको मिलता हूं।